Hello friends, welcome to P G classes making way through shortcuts. तो दोस्तों हम लोग पढ़ रहे थे political division of india. आसान सा टॉपिक था, इंपॉर्टेंट टॉपिक था, नया ऐड हुआ था, इसीलिए आपको थोड़ी सी कन्फ्यूजन थी। ठीक है, पार्ट वन हम लोग कवर कर लिया था हमने, पार्ट टू हम लोग आज कवर करेंगे। पार्ट वन में हम लोगों ने क्या देखा था, ठीक है, पार्ट वन में हमने पहले देखा था लॉन्जिट्यूड और लैटिट्यूड क्या होता है, ठीक है, किसी की लोकेशन किसी पॉइंट की कैसे हम लोग फाइंड करते हैं, ठीक है। उसके बाद हमने जो है इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पढ़े थे, जो कि जैसे northern most point, eastern most point, वैसे हमने सब कुछ उसका कवर किया था, ठीक है। तो आज हमारा क्या है, आज हमारा बचता है जैसे हम, हाँ, देखो मैंने आपको उस समय बताया भी था कि पॉलिटिकल और फिजिकल में क्या क्या फ़र्क होता है। फिजिकल मतलब जो अपने आप हुआ होता है, जैसे माउंटेन रेंजेस, रिवर वगैरह सब जो है वो अपने आप हुए हैं। लेकिन पॉलिटिकल में क्या होता है, जो हम लोग करते हैं अपने एडमिनिस्ट्रेटिव पर्पज़ के लिए। तो इसमें क्या आ जाएगा नेक्स्ट, अपनी हमारी आ जाएंगी डिफरेंट स्टेट्स, यूटीज़, उनके बारे में जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है, जो नई स्टेट बनी है या नई यूटी बनी है, या फिर जो रिसेंट मतलब 2000 से लेके जो मतलब 2000 से लेके आज तक जो नहीं नई बनी है कोई, जैसे मध्य प्रदेश से कौन सी निकली है, तेलंगाना कहाँ से निकली है, तो ये सब चीज़ें जो है आज हम लोग पढ़ेंगे। तो इसके लिए <clears throat> सॉरी इसके लिए पहले आपको एक चीज़ पता होनी चाहिए, ये चीज़ें आपको याद रखनी है, स्टेट्स, उनकी कैपिटल्स, उनके सीएम्स, उनके गवर्नर, ठीक है। स्टेट्स और कैपिटल जो है वो तो सब लोगों को याद होता है, ठीक है। सीएम और गवर्नर जो है वो याद करना थोड़ा सा मुश्किल होता है हर एक का। तो मेरी जो पहली वीडियो थी चैनल की, फर्स्ट और सेकंड वीडियो I think जो है वो मैंने आपको पढ़ाया था स्टेट्स और उनके सीएम्स और गवर्नर्स, ठीक है। गवर्नर्स की मैंने ट्रिक नहीं बताई थी, लेकिन सीएम वाला जो है वो मैंने आपको ट्रिक से बताया है। उसमें से एक जो है वो चेंज हुआ है, उत्तराखंड का सीएम जो है वो चेंज हुआ है, तो वो आप लोग देख लेना। तीरथ सिंह रावत है अभी, पहले कौन से, त्रिवेंद्र सिंह रावत थे, तो इसीलिए वो सिर्फ वही चेंज हुए हैं। तो वो चीज़ आपको देख लेना, पहले वो आप वीडियो देखोगे तो आपको पाँच मिनट में ही आपको सारे सीएम्स लर्न हो जाएंगे। आप ट्राई करना गवर्नर की भी कुछ ट्रिक बनाने की, अगर नहीं होगी तो मैं वो भी आपके लिए लेके आऊँगा। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को प्रेस करना ताकि आपको रेगुलर अपडेट्स मिलते रहें। तो ये था, जब मैंने आपको फर्स्ट लेक्चर जो था मेरा वो ऐसा था, ठीक है। ये चीज़ थी कि स्टेट्स, उनके सीएम और उनके गवर्नर, उसमें से इसमें से सीएम जो है वो एक ही चेंज हुए हैं, जो कि है क्या, कौन, उत्तराखंड के पहले कौन थे, त्रिवेंद्र सिंह रावत, ठीक है, ये चेंज हो गया। अभी कौन है, तीरथ सिंह रावत, ठीक है। तो बाकी आप लोग ट्रिक जो है वो वहाँ पे पढ़ लेना, फर्स्ट लेक्चर में मेरा वहाँ पे देख लेना। गवर्नर की भी कोशिश करना अगर हो सके, नहीं होगा तो मैं फिर से आपके लिए एक वीडियो लेके आऊँगा, ठीक है। नेक्स्ट है पढ़ना क्या है आज हमें, ठीक है। आ जाते हैं नॉर्दर्न स्टेट्स ऑफ इंडिया, कौन कौन सी, हिमाचल, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, ठीक है। अब इसमें से इंपॉर्टेंट क्या है, उत्तराखंड, ठीक है। On ninth November 2000 Uttaranchal was carved out of Uttar Pradesh. Carved out मतलब निकाला गया यहाँ से बाहर, कहाँ से, उत्तर प्रदेश का कुछ हिस्सा आ, मतलब कट करके उसको क्या बनाया बना दिया गया, उत्तरांचल। कब बनाया गया? नाइन्थ नवंबर 2000 में, ठीक है। और वो ट्वेंटी सेवन्थ स्टेट हमारी बनी कौन सी? उत्तरांचल, ठीक है। और 2007 में इसका नाम चेंज कर दिया गया किसमें? उत्तराखंड में। ये पॉइंट जो है ना, ये आपके इंपॉर्टेंट पॉइंट है, यही आपको पॉइंट्स इनमें से याद रखने हैं, ठीक है। बाकी पहले तो आ गया सीएम, स्टेट्स, कैपिटल, वो आपको याद रखनी है, और उसके बाद ये पॉइंट्स जो है आपको याद रखने हैं। बाकी नहीं सब याद रखने की ये बना कब था, कुछ 1956 में से, कुछ 1930 या 1930 सॉरी 1958, 19 ऐसे कुछ करके थे, तो वो आपको याद नहीं रखने, आपको इंपॉर्टेंट सिर्फ 2000 वाले याद रखने हैं, या 2000 में या 2014 में है एक दो, ठीक है। वैसे आपको जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो याद रखनी है। तो इसमें से क्या था, इसमें से आपको उत्तराखंड याद रखना है कि पहले इसका नाम उत्तरांचल था two thousand nine, ninth November two thousand में, फिर इसका नाम 2007 में चेंज करके उत्तराखंड कर दिया गया, और ये निकला कहाँ से है? उत्तर प्रदेश से, ठीक है। नेक्स्ट आता है आपका वेस्टर्न स्टेट ऑफ इंडिया, ठीक है। उसमें क्या क्या आ जाता है? राजस्थान, गोवा, गुजरात, महाराष्ट्र। अब जो मैंने ये पॉइंट लिखे हैं ना, ये सारे आपके क्वेश्चन है, सारे आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं, JKSSB कुछ भी आपको पूछ सकता है, तो ठीक है। राजस्थान क्या है आपका? Largest state of India by area. अगर आपको पूछा जाए क्वेश्चन, और पूछा जा सकता है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मेन पॉइंट है कि जो लार्जेस्ट स्टेट है इंडिया की बाई एरिया, बाई पॉपुलेशन नहीं, बाई एरिया, वो कौन सी है? वो है राजस्थान। अगर बाई पॉपुलेशन होगा वो है यूपी, ठीक है, आपको पता ही है यूपी की पॉपुलेशन, ठीक है। तो लार्जेस्ट स्टेट बाय पॉपुलेशन अगर पूछा जाए तो यूपी है, लार्जेस्ट स्टेट बाय एरिया अगर पूछा जाए तो राजस्थान है। फिर आता है गोवा, स्मॉलेस्ट बाय एरिया, ठीक है, गोवा क्या है? स्मॉलेस्ट है एरिया वाइज, ठीक है। नेक्स्ट है Maharashtra, third largest by area and second largest by population. अब सर लार्जेस्ट जो फर्स्ट लार्जेस्ट है, मतलब जो लार्जेस्ट है वो भी आ गया राजस्थान, थर्ड लार्जेस्ट भी आ गया कौन? महाराष्ट्र बाय एरिया। तो सेकंड लार्जेस्ट क्या होगा? सेकंड लार्जेस्ट है मध्य प्रदेश, मतलब दोनों के बीच में आता है, ठीक है, दोनों के बीच में आता है किसके? राजस्थान और महाराष्ट्र के बीच में। राजस्थान हो गया लार्जेस्ट, मध्य प्रदेश हो गया सेकंड लार्जेस्ट बाय एरिया, लेकिन पॉपुलेशन नहीं। फिर महाराष्ट्र आ गया थर्ड लार्जेस्ट बाय एरिया, और गोवा आ गया स्मॉलेस्ट बाय एरिया। तो यहाँ मैंने आपके लिए सिंप्लीफाई कर दिया है, ये क्या सिंप्लीफाई किया, एरिया वाइज क्या है, सबसे पहले राजस्थान, उसके बाद आता है मध्य प्रदेश, उसके बाद आता है महाराष्ट्र, और स्मॉलेस्ट आता है कौन? गोवा, ठीक है। अब ये मध्य प्रदेश से क्या निकला है? छत्तीसगढ़ जो है वो निकला है मध्य प्रदेश से। कब निकला? फर्स्ट नवंबर 2000 में, और ये बनी हमारी ट्वेंटी सिक्स्थ स्टेट। तो ये चीज़ें जो है आपकी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, हमेशा ये चीज़ें ऐसी ही पूछी जाती हैं, ठीक है। इसमें मैंने आपको जब फर्स्ट लेक्चर मैंने करवाया था, मैंने आपको बोला था इसमें समझने वाला कुछ नहीं है, इसमें सिर्फ आपको चीज़ें याद रखनी है, ठीक है। तो कहाँ से आया छत्तीसगढ़? मध्य प्रदेश से आया। कब आया? 1 नवंबर 2000 में, और ये बनी एज अ ट्वेंटी सिक्स स्टेट।
नेक्स्ट चलते हैं ईस्टर्न स्टेट्स ऑफ इंडिया, कौन कौन सी आ गई? बिहार, झारखंड, वेस्ट बंगाल, उड़ीसा। अब आ गया Bihar, third largest by population, first कौन सा था? यूपी, ठीक है, थर्ड लार्जेस्ट आ गया by population Bihar, second largest कौन सा है? महाराष्ट्र, ठीक है, और अब आ गया झारखंड। झारखंड कहाँ से निकला है? झारखंड निकला है बिहार से। कब निकला? फिफ्टीन नवंबर टू थाउजेंड में। तो ये सारे ना जो भी निकले हैं आ, मतलब ट्वेंटी सिक्स, ट्वेंटी सेवन और ट्वेंटी एट्थ जो है ये टू थाउजेंड में ही निकले हैं, ठीक है। Twenty six, twenty seven, twenty eighth ये कब निकले हैं? टू थाउजेंड में। ये बनी हमारी ट्वेंटी एट्थ स्टेट। ये भी पूछ सकते हैं आपको कि ट्वेंटी एट्थ स्टेट कौन सी बनी, ट्वेंटी सेवन्थ कौन सी बनी और ट्वेंटी सिक्स कौन सी बनी, ऐसे भी पूछ सकते हैं। तो कौन सी बनी ट्वेंटी एट्थ? झारखंड बनी। अब मैंने एरिया वाइज तो आपको सिंप्लीफाई करके पीछे बता दिया कि फर्स्ट, सेकंड, थर्ड और आ, सबसे स्मॉलेस्ट कौन सा है। यहाँ पॉपुलेशन वाइज आ गया सबसे ज़्यादा उत्तराखंड की, सेकंड नंबर पे महाराष्ट्र की, थर्ड नंबर पे आपका बिहार, और सबसे smallest in terms of population and second smallest in terms of area. Smallest in terms of area कौन सा है? गोवा। और second smallest in terms of area अगर पूछा जाए तो कौन है वो? सिक्किम, ठीक है। Second smallest in terms of area और smallest in terms of population भी कौन है? सिक्किम। ये चीज़ें इंपॉर्टेंट है। आप क्या करना, आप इसको खुद से एक बार, ठीक है, खुद से एक बार लिखना, एक से दो बार आप इसको लिखोगे तो आपको ये इजीली लर्न हो जाएगा। नेक्स्ट आते हैं southern states of India, Andhra Pradesh, Telangana, Tamil Nadu, Kerala और कर्नाटका। अब तेलंगाना जो है वो आपको पता है 2014 में आया, 2014 में ये नई स्टेट बनी हमारी, ठीक है। तो carved out of Andhra Pradesh on second Jan 2014 with Hyderabad as its capital, ठीक है। तो तेलंगाना कब आया? सेकेंड नवंबर, सेकेंड जैन 2014 में, और हैदराबाद क्या बना इसका कैपिटल, ठीक है, हैदराबाद क्या बना इसका कैपिटल बना। नेक्स्ट आता है, ये क्वेश्चन भी आपको पूछा जा सकता है, JKSSB भरोसा नहीं है कि सेवन सिस्टर्स किसको बोला जाता है, ठीक है, कौन सी, या फिर आपको ऐसे ऐसे दे देंगे, सेवन सिस्टर क्वेश्चन पूछ लेंगे कि विच ऑफ द फॉलोइंग इनमें से मतलब कौन सा जो है वो सेवन सिस्टर में नहीं आता। चार ऑप्शन दे देंगे, चार स्टेट्स दे देंगे आपको, उसमें से पूछेंगे कि इनमें से सेवन सिस्टर में कौन सा नहीं आता। तो आपको ये भी एक बार ध्यान में रखना होगा कि सेवन सिस्टर में कौन कौन आता है। असम, मेघालय, मणिपुर, त्रिपुरा, अरुणाचल, मिजोरम और नागालैंड जो है वो सेवन सिस्टर में आता है। और सेवन सिस्टर्स का ओनली ब्रदर, ठीक है, only brother of seven sisters बोला जाता है किसको? सिक्किम को। और त्रिपुरा देखो, त्रिपुरा मतलब ऐसे है ना, ट्राई, ट्राई मतलब तीन, मतलब थर्ड स्मॉलेस्ट बाय एरिया कौन है? त्रिपुरा, ठीक है। स्मॉलेस्ट कौन है? गोवा, फिर आ गया सेकंड स्मॉलेस्ट सिक्किम, और थर्ड आ गया त्रिपुरा, ठीक है। और only brother of seven sister किसको बोला जाता है? सिक्किम को बोला जाता है। इंपॉर्टेंट है, पढ़ना ध्यान से, पूछ सकते हैं।
नेक्स्ट आपका यूनियन टेरिटरी ऑफ इंडिया, ठीक है। यूनियन टेरिटरी आपको पता है जे एंड के और लद्दाख जो है यूनियन टेरिटरी कब बनी, कब इफेक्ट में कब आई, थर्टी फर्स्ट अक्टूबर ट्वेंटी नाइनटीन में। अगर आपको इसके बारे में डिटेल में जाना है तो मेरा लेक्चर है आपका J and K RE organisation act जो है वो मैं आपको आई बटन पे ऊपर दे दूंगा, ठीक है। तो वहाँ से आप लोग उसको देख सकते हो अगर आपको इसके बारे में और ज़्यादा पढ़ना है तो जे एंड के के बारे में, जो री ऑर्गेनाइजेशन एक्ट है, कैसे बनी यूटी, किस आर्टिकल के अंडर ये होता है प्रोसेस, आर्टिकल थ्री के अंडर अगर हमें स्टेट को डिवाइड करना है, यूटी में बनाना है, यूटी को कुछ मिला के एक बनाना है, ये सारा होता है आर्टिकल थ्री के अंडर। वहाँ मैंने आपको एक एक चीज़ जो है अच्छी तरह समझाई है। तो नेक्स्ट क्या है आपका दिल्ली। दिल्ली क्या है, लार्जेस्ट बाय पॉपुलेशन। अगर आपका सर लार्जेस्ट बाय पॉपुलेशन तो आपने बोला था यूपी है, वो तो स्टेट है, अब यूटी की बात कर रहे हैं हम लोग, तो UT largest by population UT कौन सी है, वो है दिल्ली। और लार्जेस्ट बाय एरिया अगर पूछा जाए तो कौन सा है, अंडमान एंड निकोबार आइलैंड जो है वो है लार्जेस्ट बाय एरिया। और smallest by area and population कौन सा है, लक्षद्वीप जो है वो स्मॉलेस्ट है by area and by population. अब दो यू यूटी जो है वो कंबाइन हो गई थी, कब हुई कंबाइन, ये हुई थी ट्वेंटी ट्वेंटी में ही, ट्वेंटी सिक्स जैन को। कौन कौन सी सर, दादर एंड नगर हवेली और दमन एंड दीव जो है ये कंबाइन होके एक ही यूटी बन गया। अब हमारी यूटी क्या है, ये टोटल मिला के एक ही यूटी है। और इसको गवर्न कौन करता है, इसका एडमिनिस्ट्रेटर कौन है, प्रफुल्ल पटेल जो है इसके एडमिनिस्ट्रेटर हैं। कब ये हुई, ट्वेंटी सिक्स जैन ट्वेंटी ट्वेंटी को ये बनी, कंबाइन हुई, ठीक है। तो यही पॉइंट है, यही पॉइंट पढ़ने वाले हैं। पहली वीडियो में आपको मैंने सारा लोकेशन के बारे में, स्मॉलेस्ट, लार्जेस्ट, वहाँ भी वेटेस्ट जो है, लार्जेस्ट डेल्टा, ये जो है लोएस्ट पॉइंट या फिर साउदर्न मोस्ट, ये सारे पॉइंट्स कवर किए थे। उसके बाद बचता था आपका यही स्टेट्स, कैपिटल और ये, और जो भी स्टेट्स में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट थे लार्जेस्ट स्मॉलेस्ट का, सब आपका कवर हो चुका। तो इसी में से आपको क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है। तो ध्यान से आप एक बार इसको पढ़ना और कोशिश करा करो आप लोग, ठीक है। नोट्स मांगते हो अच्छी, ठीक है, मैं दे देता हूँ, वो अलग चीज़ है, लेकिन आप कोशिश करा करो कि अपने नोट्स खुद प्रिपेयर करो। जब तक आप खुद नहीं प्रिपेयर करोगे, एक बार चीज़ अगर आपके हाथ से निकली होगी, आपने लिखी होगी चीज़, तो आपको वो नाइन्टी परसेंट चांसेस होते हैं कि आपको वो याद रहे, कंपेयर टू अगर आप कहीं से पढ़ते हो उसको तो, ठीक है। तो कोशिश करना खुद नोट्स बनाओ अपने, मैं भी प्रोवाइड कर दूंगा, ऐसी बात नहीं है मैं प्रोवाइड नहीं करूंगा नोट्स, लेकिन आप ट्राई करना खुद भी आपके नोट्स बने। तो अगर आपको चीज़ें पसंद आ रही है, वीडियो पसंद आ रही है, तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को प्रेस करना और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करना और कमेंट करके बताना कि वीडियो आपको कैसे लग रही है, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं, थैंक यू। अगर आपको कोई नेक्स्ट टॉपिक पढ़ना है तो आप लोग मुझे कमेंट करके बता सकते हो कि सर ये वाला टॉपिक आप स्टार्ट करो, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं, वेट करिए नेक्स्ट वीडियो के लिए, थैंक यू।